खर्वन बढ़वानी के मद्यवसा जुर्वने गाओ कौमी एकता के मिसाल कायम कर रहा है विगत चुमालिस वर्षों से यहाँ पर हिंदू और मसलमान मिलकर हजरत अब्दुलकरिम श्याबाबा का उर्स मना रहे है दरगा वफ बोर्ड कमीटी के अध्यक्षर रशित खान ने बताया कि इस वर्ष शनिवार से तीन दिवसे उर्षत का आयोजन किया जाएगा जिसमें एक दिसमबर को चादर पेश की जाएगी तथा दो तारिक को कववाली का प्रोग्राम होगा वब प्रदेश के गुरुह मंत्री बाला बच्चन में शामिल होगे तीन तारिक को रंगे में फिल का आयोजन होगा इस दोरान हिंदू और मुसल्मान मिलकर इस आयोजन को पूरा करते है जुर्वानिया से समाधाता उमर फारुक शेक सत्य न्यूज रशित खान साब क्या आयोजन उर्सका है और कितने सालों से आयोजन कराते हैं ये उर्सम मुबरा के तैयारी चल रही चल रही चुमारे स्वा साल है इसमें दूर्दरा से लोग यहां हिंदू-मुसल्मान के एकता दूर्दरा से लोग आते हैं एक तारीक को यहां चादर शरी पेस की जाती है और लंगर होता है दो तारीक को रात में कवाली का प्रोग्राम होता है जिससे चारोपरान से लोग आते हैं न उसनाया में भी यहां सब लग आहएं और मेरी कमेटेश के सद्साइब्ध सो customer को इस प्रोग्राम को कामियाब्न करने में छीच्ण जव agrade करिम बाबा की इहां पर करिम बाबा की दर्गा वहां पर आपके मनत पूरे होगी तो कुछ लोग आकर यहां देखते हैं और देखते हैं पता चलता है कि यहां करीम बाबा का मिसाल हुए को 40 साल हो गए जैसे कई मिसाले हैं बाबा यहां पर बागदे में पाव में डाल कर मच्छी खिलाया करते थे और बहुत सी इसी बाते हैं जो बाबा पंजाब परांच से आये हैं जहां पर इनका कुटिया में रहते बस यही उनकी खंशे थे चड़ी मुबारक से मार कर सब लोगों की दुख तकलिपों को दूर करते थे बाबा पान और चाय के बड़े शोकिन